Panatipata vermani sikkhapadang samadiyami.
भारत नाम कैसे पड़ा? बुद्ध के समय तक इस देश का नाम, महावीर जैन तक इस देश का नाम भारत नहीं था, महाभारत भी शब्द कोई नहीं था। बुद्ध के पूरे साहित्य में भारत और महाभारत शब्द नहीं मिलते, पर बुद्ध के बाद के समय में महाभारत मिलता है और भारत मिलता है। खास तौर से ashok के समय ये महाभारत बन चुका था। यानी बुद्ध के जाने के बाद बुद्ध की आभा में रत होने के कारण जो बुद्ध ने ज्ञान दिया, जो बुद्ध ने जानकारी दी, उससे लोगों ने शराब छोड़ दी, उससे लोगों ने चोरी छोड़ दी, उससे लोगों ने बलात्कार और हत्याएं छोड़ दी, व्यभिचार छोड़ दिया, उससे लोगों ने झूठ बोलना छोड़ दिया और उससे लोगों ने नशा पता करना छोड़ दिया। जिनको panchseela बोलते हैं, ये पांचों बातें लोगों ने छोड़ दी, उससे लोगों में आभा आने लगी और लोगों में जब आभा आने लगी तो वो आभा में रत रहने लगे। इसलिए आभारत जो जगह थी सारी की सारी, उसका नाम पड़ा आभारत और बाद में आ साइलेंट हो गया, भारत शब्द रह गया। पर ashok ने जब इसको ईरान से लेके बर्मा तक एक किया और उधर अफगानिस्तान और चीन से ऊपर से लेके और श्रीलंका तक इसको पूरी एक किया, तो ये बहुत बृहद और बड़ा बन गया, जिसको पाली के अंदर महा बोलते हैं। महा माने बड़ा, तो महाभारत हो गया। यानी कि बुद्ध के काल में जो ashok के ashok ने बुद्ध का जितना भी आभा थी उसको बहुत बड़ा कर दिया और भारत से आभारत से महाआभारत कर दिया। तो ashok ने जो धम्म को चारों तरफ फैलाया, उससे जो बुद्ध की आभारत हुई, उससे ये महाभारत बन गया। और महाभारत बाद में छोटा हो गया जब इसके हिस्से टूटने लगे। अफगानिस्तान चला गया, भूटान चला गया, नेपाल चला गया, श्रीलंका चला गया, बर्मा चला गया, चीन चला गया, ईरान चला गया, पाकिस्तान चला गया, बांग्लादेश चला गया। जब ये छोटे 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 हिस्से टूट गए तो ये फिर महाभारत से भारत बन गया। इसलिए इस देश का जो आभा है, आभा में रत रहने के कारण इस पूरे विशाल क्षेत्र को भारत बोलते हैं। और अंग्रेजों ने भी इसको लाइट ऑफ एशिया बोला है। एशिया की आभा, एशिया की रोशनी, आभा माने चमक, लाइट ऑफ एशिया। तो लाइट ऑफ एशिया कहें या आभा रथ कहें या भारत कहें या महाभारत कहें, वो इसी देश का नाम है जो महान सम्राट ashok की वजह से पूरा पड़ा है। और जब ये कभी महाभारत बनेगा तो फिर सम्राट ashok का महाभारत आपको दिखाई देगा। तब तक के लिए संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।